सुबह खाली पेट गुड़ खाने से जड़ से खतम हो जाते हैं ये रूप कभी नहीं आएगा आपको बुड़ापा और शरीर आपका बिलकुल फॉलाद बन जाएगा जी हाँ दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ गुड़ के ऐसे अचूक फायदे जिसे सुनने के बाद आपकी आँखे खुली की खुली रह जाएंगी और आप खुद मार्केट जाने पर उसको लाने पर और खाने पर मजबूर हो जाएंगे गाइस चीनी को रिप्लेस करके गुड़ के इस्तमाल करना ये तो आपने सुना है लेकिन उसके बावजूर भी आप इसके इतने हिल्द बेनेफिट होते हैं वो नहीं जानते गुड़ एक ऐसा सूपर फूड है जिसके फायदों के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं आम तोर पर लोग सर्दियों के मौसम में इसका सेवन करते हैं जबकि इसे साल भर खाया जा सकता है गुड़ स्वात का ही नहीं बलकि सेहत का भी खजाना है ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि अकसर डॉक्टर भेतर स्वास्ते के लिए मीठा खास तोर से चीनी से दूर रहने की सला देते हैं लेकिन गुड़ के साथ ऐसा कोई बंदन नहीं गुड़ ना सिरफ खाने में टेस्टी है बलकि ये कई औशदी गुनों से भरपूर है ये एक ऐसा सूपर फूड है जिसके फायदों के बारे में बहुत कम लोग चानते हैं तो आज मैं आपको इसके ऐसे ये जोड़ फायदे बताऊंगी जिसे सुनने के बाद आप हैरान रहे जाएंगे गुड़ पेट से सम्मंदित कई समस्याओं का रामबान इलाज है अगर आपको गैस या एसेडिटी की शिकायत है तो गुड़ खाने से आपको लाब मिलेगा वहीं गुड़ सेंधा नमक और काना नमक मिलाकर खाने से खटी डिकारों से छुटकारा मिलता है भूजन के बाद गुड़ खाने से डाइडेशन अच्छा होता है गुड़ खाने से भूग भी हमें खुलकर लगती है गुड़ आरेन का बहुत ही अच्छा सोत्रू होता है अगर आपका हुमोगलोबिन कम है तो रोजाना गुड़ खाने से तुरंत लाब मिलेगा गुड़ खाने से शरीर में लाल रख्त कोशिकाओं की मात्रा बढ़ जाती है यही वज़ा है कि प्रेगनेट महिलाओं को डॉक्टर गुड़ खाने की सला देते हैं एनिमिया की मरीजों के लिए गुड़ अम्रित के समान है गुड़ ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करता है अगर आपको भी बीपी की समस्या है आपका बीपी कभी लो या हाई हो जाता है तो आप उस समय गुड़ का इस्तवाल करें और फिर देखें आपके रेगुलर इस्तमाल करने से आपको कितना अच्छा लाब मिलेगा अगर आप चाहते हैं कि आपकी हडिया मजबूत रहें उसमें कैल्शियम और फासफोरस भरपूर मात्रा में रहें आपके दात मजबूत रहें तो आज सही गुड़ का सेवन करें क्योंकि गुड़ में भरपूर मात्रा में कैल्शियम और फासफोरस पाया जाता है जो हमारी हडियों को मजबूत करता है और गुड़ के साथ अगर अद्रक खाया जाए तो जोड़ों के दड़ से भी आपको छुटकारा मिलता है गुड़ शरीर को मजबूत और अक्टिव बनाता है शाररी कमजोरी को दूर करने के लिए दूर के साथ गुड़ का सेवन करना चाहिए इससे आपको इंटरनली ताकत मिलेगी और आपके शरीर को एक अलग ही उरजा मिलेगी गुड़ सर्दी जुकाम भगाने में काफी असरदार है काली मिर्च और अद्रक के साथ गुड़ खाने से सर्दी जुकाम में अराम मिलता है अगर किसी को खांसी की शिकायल बहुत जादा है तो वो चीनी के बज़ाए गुड़ खाए क्योंकि अगर किसी को खासी लगती है तो सबसे पहले हम उसको क्या बोलते हैं मिश्री खालो या चीनी मूँ में रख लो लेकिन अगर आप उसकी जगा पे गुड़ खाते हैं तो रोजाना गुड़ का सेवन करना शुरू कर दें और आपको कुछ नहीं करना आप खुद अपनी आखों की इंप्रूमेंट देख पाएंगे महिसूस कर पाएंगे गाइस ये हर चीज के लिए हमारे पूरे शरीर के माने को दूर करने के लिए बहुत फाइदे मंद है और अभी तो इसके और भेतरीन फाइदे हैं बहुत ज़ादा बताऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा I think मैं अपनी वीडियो में आपके सर से लेकर पैरों तक की सारी बिमारियों का इलाज बताया है गुड तो सस्ता भी है और एफेक्टिव भी है तो आज से इसको अपनी डाइट में शामिल करो स्वास्त रहो खुश रहो अपना खयाल रखो हमेशा मैं आपके लिए कुछ बहतर लाती रहूंगी जो आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा होगा आपका खयाल रखोंगी मिलती हूँ नेक्स वीडियो में बाई टेक केर और स्टेए हल्दी